नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में आपको Android फ़ोन का कुछ यूज़फुल features के रिगार्डिंग जानकारी मिलेगा, जिसको एनेबल करने पर आपका Android एक्सपीरियंस बेहतर बना देगा। इस वीडियो में आपको एट यूज़फुल tips या features के रिगार्डिंग जानकारी मिलेगा, जिसमें से सिक्स features developer option से एनेबल करना पड़ेगा। इसीलिए वीडियो को अंत तक देख लीजिएगा, क्योंकि कोई ना कोई tips आपके लिए नया और यूज़फुल हो सकता है। तो आइए इस लिस्ट का पहले feature के बारे में देखते हैं और इसका यूज़ उस वक्त आएगा जब आपको फ़ोन में सिर्फ इंटरनेट डाटा यूज़ करना है और आपको फ़ोन कॉल से डिस्टर्ब नहीं होना है। ऐसा करने के लिए आपको फ़ोन के सेटिंग में जाना है और यहाँ स्क्रॉल डाउन करके फ़ोन में क्लिक करना है और फिर आपको कॉल फॉरवर्डिंग में क्लिक करना है। डिफरेंट Android वर्जन में यहाँ पहुँचने का स्टेप्स डिफरेंट होता है और आपको कॉल फॉरवर्डिंग ढूंढ के यहाँ पहुँचना है, जिसके बाद इस पेज खुलेगा और यहाँ आप देख सकते हो ऑलवेज फॉरवर्ड ऑफ है और आपको ये क्लिक करना है। फिर यहाँ आपको वैलिड मोबाइल नंबर नहीं डालना है, क्योंकि ऐसा करोगे तो कॉल फॉरवर्ड हो जाता है। यहाँ मैं one two three four five six seven eight nine one डालता हूँ और नंबर डालने के बाद एनेबल प्रेस करना है। फिर आपका फ़ोन में कोई फ़ोन कॉल्स नहीं आएगा। यहाँ मैं इस वीवो मोबाइल फ़ोन को दूसरा सैमसंग मोबाइल फ़ोन से कॉल करूँगा और कॉल करने पर आपका कॉलर को इस तरह का मैसेज सुनने को मिलेगा
जिस नंबर से आप संपर्क करना चाहते हैं वो नंबर मौजूद नहीं है।
और आप फ़ोन कॉल से डिस्टर्ब नहीं होगे और नेट आप यूज़ कर पाओगे।
कृपया।
जैसे यहाँ आप देख सकते हो कि मैं यूट्यूब एक्सेस कर पा रहा हूँ। यूज़ करने के बाद आपको फिर सेम प्रोसीजर फॉलो करके फॉरवर्डिंग कॉल्स को डिसेबल करना है। दूसरा feature है magnification या zoom feature. ये feature यूज़ करने के लिए आपको settings में जाना है, फिर मोर settings पे, फिर यहाँ स्क्रॉल डाउन करके एसेसिबिलिटी मेन्यू पर जाना है और फिर जूम को क्लिक करना है। डिफरेंट Android वर्जन्स में यहाँ तक पहुँचने का स्टेप्स डिफरेंट होता है और आपको जूम या magnification ढूंढ के यहाँ पहुँचना है। और यहाँ आप ट्रिपल टैप को सेलेक्ट मत करना, क्योंकि ये सेलेक्ट करने पर गलत मैग्नीफाई होने का चांसेस ज़्यादा होता है। और जो दूसरा ऑप्शन है उसी को सेलेक्ट करना और इसको एनेबल करना है, जिसके बाद आपको यहाँ राइट साइड में मैग्नीफाई आइकॉन देखने को मिलता है और आपको मैग्नीफाई करते समय इसको क्लिक करके स्क्रीन में टैप करने से मैग्नीफाई हो जाता है और मैग्नीफाई से एग्जिट करने के लिए इस आइकॉन में ही क्लिक करना है। एग्जाम्पल के लिए यहाँ मैं यूट्यूब ओपन करता हूँ और इस वीडियो को ओपन करता हूँ। यहाँ मुझे ये रिटर्न कंटेंट्स को पढ़ना है तो मैं इस जूम या मैग्नीफाई बटन को प्रेस करके टैप करने पर जूम हो जाता है और इसको मैं इजीली पढ़ पाऊंगा। इसी तरह आप स्क्रीन में कुछ भी कंटेंट्स को इजीली मैग्नीफाई कर पाओगे।
आगे का features आपको developer option से यूज़ करने को मिलेगा। ये ऑप्शन हिडन रहता है और डेवलपर्स के लिए है, लेकिन इसमें से कोई ऑप्शन हमारे लिए भी यूजफुल होता है। Developer option में बहुत सारा settings बदलने का ऑप्शन मिलता है और मैं सिर्फ हमें जो यूजफुल है उसी के बारे में मेंशन करूंगा। Developer option में सभी settings छेड़ना नहीं चाहिए और सिर्फ बताया गया settings को ही चेंज करोगे तो आपका फ़ोन में कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। Developer ऑप्शंस को अनलॉक करने के लिए आपको settings में जाके फिर सिस्टम मैनेजमेंट में जाना है, फिर अबाउट फ़ोन में जाना है और यहाँ सॉफ्टवेयर वर्जन में टैप करना है जब तक आपको you are developer message दिखाई नहीं देता। इसके बाद आपको डेवलपर सेटिंग दिखाई देगा और इसमें जाके developer option को एनेबल करना है। तो थर्ड टिप है जिससे आपका Android फ़ोन का स्पीड और बैटरी परफॉर्मेंस इंक्रीज हो जाता है, वो है एनिमेशन ऑप्शन को ऑफ करना। आपका फ़ोन में तीन टाइप का एनिमेशन स्केल होता है, window animation scale, transition animation scale और एनिमेटेड ड्यूरेशन स्केल। ये तीनों स्केल आपका एनिमेशन को कंट्रोल करता है जो स्क्रॉल और ट्रांजिशन करते समय अपीयर हो जाता है। इसको एसेस करने के लिए आपको developer option में जाना है, जो आप settings में जाके फिर सिस्टम मैनेजमेंट में जाके यहाँ पे मिलेगा। फिर developer option में जाके स्क्रॉल डाउन करके यहाँ से window animation scale, transition scale और एनिमेटेड ड्यूरेशन स्केल को एडजस्ट करना है। ये तीनों स्केल का वैल्यू बढ़ने से विजुअल एक्सपीरियंस इंक्रीज होता है, लेकिन परफॉर्मेंस डिक्रीज होता है। और आपका फ़ोन पावरफुल नहीं है तो आप इसको इंक्रीज नहीं करना चाहिए और इसको ऑफ करना बेहतर होगा। ऐसा करने से जो स्क्रोलिंग और ट्रांजिशनिंग करते समय एनिमेशन चलने के लिए टाइम लगता है वो रिड्यूस हो जाता है और आपका फ़ोन का स्पीड और बैटरी परफॉर्मेंस बढ़ जाता है। फोर्थ टिप है शो टैप पॉइंटर लोकेशन। ये एनेबल करने पर आप देख पाओगे कि फ़ोन के डिस्प्ले में आप कहाँ टच कर रहे हो और जहाँ टच करोगे एक छोटा सर्कल देखने को मिलेगा, जैसे यहाँ आप देख सकते हो। ये ऑप्शन उनके लिए और भी यूजफुल है जो फ़ोन में ट्यूटोरियल्स वीडियो बनाता है, क्योंकि स्क्रीन रिकॉर्डिंग में जहाँ टच करोगे वो दिखाई देता है। इसको एनेबल करने के लिए आपको developer ऑप्शंस में जाना है, जिसके लिए आपको फर्स्ट सेटिंग में जाना है, फिर सिस्टम मैनेजमेंट में और यहाँ नीचे स्क्रॉल करके developer option में जाना है और यहाँ पे शो टैप को ऑन करना है, जिसके बाद आप स्क्रीन में जहाँ टच करोगे वो दिखाई देता है।
फिफ्थ टिप है गेमर्स के लिए, और ये फीचर एनेबल करने से आपका गेमिंग एक्सपीरियंस बेहतर हो जाता है। आपका फ़ोन Android 10 वर्जन या ऊपर का है तो force four X multi sample anti aliasing को एनेबल करना है, और आपका Android 9 वर्जन का फ़ोन है तो जीपीयू रेंडरिंग एनेबल करना है। जीपीयू 3D visual generate करने के लिए रिस्पॉन्सिबल है, और जब जीपीयू नहीं होता है तो काम सीपीयू को करना पड़ता है। ये फीचर से जीपीयू रेंडरिंग एनेबल होता है, जिसके कारण से सीपीयू को लोड कम पड़ता है और जीपीयू काम करने से गेम में ग्राफिक परफॉर्मेंस बढ़ जाता है। इसका एक डिसएडवांटेज है कि बैटरी फास्टर ड्रेन हो जाता है। ये फीचर एसेस करने के लिए आपको डेवलपर ऑप्शन में जाके नीचे स्क्रॉल करके फोर्स जीपीयू रेंडरिंग ऑन करना है। और आपका Android 10 और ऊपर वर्जन का फ़ोन है तो force four X multi sample anti aliasing को एनेबल करना है। इसको एनेबल करने पर आपका गेम का ग्राफिक क्वालिटी इंक्रीज हो जाएगा। इसको एसेस करने के लिए आपको डेवलपर्स ऑप्शन में जाना है और फिर यहाँ थोड़ा नीचे स्क्रॉल करने पर आपको force four X M S A A देखने को मिलेगा और इसको एनेबल करना है। सिक्स्थ यूजफुल फीचर है ऑल सेंसर्स ऑफ। इस ऑप्शन को एनेबल करने पर एक ही बटन टैप करने पर आपका फ़ोन का सब सेंसर बंद हो जाता है, जैसे कैमरास, माइक्रोफोन, एक्सेलरोमीटर, गायरोस्कोप। और सेंसर ऑफ एनेबल करने पर आपका फ़ोन का सेंसर्स कोई भी डाटा सिस्टम ऐप को रिपोर्ट करना बंद कर देता है। और इसको एनेबल करने के लिए आपको डेवलपर ऑप्शन में जाना है, फिर क्विक सेटिंग डेवलपर टाइल्स में जाके सेंसर्स ऑफ को एनेबल करना है। ये करने से आपको शॉर्टकट सेंटर में सेंसर ऑफ बटन देखने को मिलेगा और ये टैप करने से आपका फ़ोन का सभी सेंसर्स ऑफ हो जाता है। सेवेंथ टिप है mobile data always active को एनेबल करना। ये फीचर एनेबल करने पर आपका मोबाइल डाटा कनेक्शन हर समय एक्टिव होता है और वाईफाई नेटवर्क से स्विच ऑफ करने पर डाटा कनेक्शन तुरंत इस्टेब्लिश हो जाता है। नेटवर्क स्विच करने पर कनेक्शन तुरंत इस्टेब्लिश होने के कारण आप यदि वाईफाई कॉलिंग यूज करते हो तो कॉल्स ड्रॉप नहीं होगा। इसको एनेबल करने के लिए आपको डेवलपर ऑप्शंस में जाना है, फिर यहाँ स्क्रॉल डाउन करके mobile data always active को ऑन करना है। एट्थ यूजफुल फीचर है मॉक लोकेशन ऐप। ये ऑप्शन एनेबल करने पर आप आपका लोकेशन को डिफरेंट प्लेस में दिखा सकते हो। आप यदि मुंबई में हो तो आपका लोकेशन दिल्ली दिखा सकते हो। और इस फीचर को यूज करने के लिए पहले आपको लोकेशन चेंजर ऐप डाउनलोड करना है। इसके लिए आपको प्ले स्टोर में जाके कोई भी fake GPS location spoofer app को इंस्टॉल करना है। मैं प्ले स्टोर में फेक जीपीएस ऐप को इंस्टॉल करता हूँ। इसके बाद ऐप को ओपन करना है और फिर यहाँ एक्सेप्ट में टैप करना है। और फिर आपने अलाउ मॉक लोकेशन को नहीं एनेबल किया है तो ये मैसेज देखने को मिलेगा। परमिशन एनेबल करने के लिए आपको डेवलपर ऑप्शन में जाना है और फिर सेलेक्ट मॉक लोकेशन ऐप में से फेक जीपीएस ऐप सेलेक्ट करना है। इसके बाद आपको फिर ऐप में जाके कोई भी लोकेशन आप सेलेक्ट कर सकते हो। मैं यहाँ मेक्सिको का लोकेशन सेलेक्ट करूँगा। सेलेक्ट करने के बाद इस प्ले बटन को सेलेक्ट करना है, जिसके बाद आपका लोकेशन मेक्सिको दिखाना लग जाएगा। हमारा लोकेशन मेक्सिको दिखा रहे हैं कि नहीं, हम इसको चेक कर सकते हैं। इसके लिए मैं व्हाट्सएप में जाके लोकेशन शेयर करूंगा और लोकेशन शेयर करने पर आप देख सकते हो कि मेरा लोकेशन मेक्सिको दिखा रहा है। होप आपको वीडियो पसंद आया हो और आपको इस वीडियो इंफॉर्मेटिव या हेल्पफुल लगा हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा।